भेड़ियों का आतंक है तो गांव वाले जहां भी जाते हैं कोशिश करते हैं कि झुंड बनाकर जाएं, साथ में कुछ नुकीले हथियार रखते हैं और जब उनको किसी घने जंगल या फिर इस तरह की झाड़ियों से गुजरना होता है तो वो चाहते हैं कि एक दो चार लोग उनके साथ रहें। हम उन्हीं के साथ जाएंगे और कोशिश करते हैं कि वहां तक जाकर देखें कि आखिरकार ये जंगल कितना घना है और आतंक है। जैसे कि देखिए इनके हाथ में भी है, ये खूर पे रख रखी है इन्होंने। ऐसे कोई भी नुकीला होती हथियार जो गांव में मिल जाता है उसको लेकर जो गांव वाले भाई लोग हैं वो निकल जाते हैं इसी तरह से जंगलों की ओर। बहुत दिक्कत होती है ना,
हाँ जी दिक्कत तो होती है।
समस्या काफी गंभीर होती जा रही है और इन दिनों बहुत ज्यादा और भी वैसे भी आ गए हैं ना।
बहुत ज़्यादा दिक्कत। हाँ हाँ बहुत ज़्यादा आ गए।
कैसे
समय अभी कितने लोग डर के मारे नहीं जाते हैं कि अकेला कौन जाएगा, अकेला उधर से रात हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। धान भी नहीं सो पा रहे हैं लोग इस टाइम में,
धान में नहीं सो पा रहे हैं लोग, इतना बढ़िया जबकि परेशानी की वजह से क्या पता जाएं और उधर ही कहीं छुप के बैठा हो।
इसी के परेशानी से। वही इसीलिए घर पे से कोई निकलना।
झुंड में आ रहे हैं कि एक दो ही दिख रहा है?
अभी तो झुंड में नहीं दिख रहे हैं, पहले दिखे थे झुंड में, अभी पहले झुंड में दिखे थे, अभी झुंड में नहीं दिखे।
आइए आइए इधर आ जाइए, इधर आ जाइए भैया।
दो इधर गए दो उधर गए।
एक दो दिखाई दिया है उसके बाद नहीं दिखाई दिया है। रात में हम लोग सोते नहीं हैं।
रात में पूरे रात नहीं सोते,
जी।
सारी रात जागते हैं।
उसको सारी रात हम लोग जागे जागते हैं
सब लोग सारी रात जागते हैं इधर उधर।
देखने के लिए कहीं आना जाए।
सब। जी वही।
हाँ।
लाइट भागी जाती है, वो प्रॉब्लम वो और ज़्यादा बढ़ जाता है।
इलाके में बिजली की भी समस्या है।
हाँ, रात को अभी अगर जो मान के चलिए जिसका पक्के का पक्के का घर है जो, तो मान के चलिए हम लोग घर में सो गए तो गर्मी तो पड़ ही रही है, लाइट भाग जाती है तो उससे परेशानी और होती है साहब।
चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो लाइट भाग जाती है तो परेशानी और होती है, है ना।
हाँ, तो आदमी मजबूरी में बाहर निकल के सोता है, घर में तो कोई मर नहीं सकता है।
और इस तरह के ये जो गन्ने के खेत है यहाँ थोड़ा सा, हाँ हाँ,
और यहाँ पर ये प्रॉब्लम है कि लाइट ख़राब हो जाती है तो जब तक पचास लोग फ़ोन नहीं करेंगे तब तक कोई लाइट जुड़वाता नहीं है साहब। हाँ, सबसे तो रात की समस्या है लाइट की,
ये स... लाइट की
लाइट लाइट का सबसे लाइट नहीं रात में रात में लाइट कट जाता है और उसके बाद फ़ोन भी हम लोग करेंगे बोल रहा है कि अभी देंगे अभी देंगे नहीं देता है।
सबसे ज़्यादा समस्या है लाइट। फिर मान के चलिए पक्का
अंधेरा में और और ज़्यादा डर बढ़ जाता है।
सभी लोग कहते हैं कि घर में सोइए, तो मान के चलिए घर में सब लोग सोते हैं।
जब तक उजाला रहेगा तब तक नहीं आएगा अंधेरा हो जाएगा तो आ जाएगा।
तो ये कुछ ग्रामीणों की समस्याएं हैं। जैसे बता रहे हैं कि रात है और रात को जब लाइट कट जाती है तो और ज़्यादा डर हो जाता है, क्योंकि अंधेरे में जो भेड़िया है उसके अटैक करने की संभावनाएं और ज़्यादा तेज़ हो जाती हैं और उसकी वजह से ये जो पूरे ग्रामीण हैं, जो गांव के लोग हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। मैं विवेक श्रीवास्तव हूँ ABP NEWS के लिए और कैमरे के पीछे मेरे सहयोगी अजीत चाको हैं बहराइच से।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.